क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं दोस्तों, इंटीग्रेशन टेन का power four x d x. पहले इसको हम सॉल्व करते हैं और इस प्रकार से हम लिख सकते हैं integration tan square x whole square और डी एक्स, क्योंकि टेन का पावर फोर था तो टेन का पावर फोर को हम tan square x whole square लिख सकते हैं। अब जो है इसको हम सॉल्व करते हैं, तो पहले जो है दोस्तों टेन स्क्वायर एक्स इस प्रकार से हम लिखेंगे, tan square x into tan square x d x, whole square को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। अब जो है दोस्तों फिर इसको हम किस प्रकार से लिखेंगे, तो टेन स्क्वायर एक्स को रहने देते हैं टेन स्क्वायर एक्स, और एक टेन स्क्वायर को चेंज कर देते हैं जिसको हम लिख सकते हैं sec square x minus one, क्योंकि sec square x minus one होता है टेन स्क्वायर एक्स। अब इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो मल्टीप्लाई करने के बाद क्या रिजल्ट आएगा, integration tan square x into sec square x d x, अब माइनस फिर टेन स्क्वायर एक्स को वन से मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या आ जाएगा, integration tan square x d x. ठीक है दोस्तों, अब जो है ये आपको ये पार्ट्स को हम I one मान लेते हैं और इस पार्ट्स को आई टू मान के तोड़ करके दोनों मान को बिठा देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान से देखिए, लेट I one बराबर integration tan square x into sec square x d x. ठीक है, अब देखिए <clears throat> यहाँ अगर z बराबर टेन स्क्वायर एक्स मान लें, z बराबर अगर हम टेन सॉरी टेन एक्स मान लें, z बराबर टेन एक्स मान लें, तो डी जेड बटा डी एक्स क्या होगा, तो टेन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। टेन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है। या डी जेड बराबर क्या होगा, तो सेक स्क्वायर एक्स और डी एक्स। ठीक है, तो ये देखिए आपका सवाल किस रूप में बदल गया। टेन एक्स के बदलाव हम जेड लिख सकते हैं, तो ये हो गया आपको जेड स्क्वायर और sec square x d x को हटाकर हम क्या लिख सकते हैं, तो d z. Sec square x d x को हटा क्या लिख सकते हैं, डी जेड। अब दोस्तों इसको तोड़ना है, तो जेड स्क्वायर का इंटीग्रेशन करेंगे तो पावर जितना है उसमें एक जोड़िए, तो दो है इसमें एक जोड़िए, तो पावर हो गया तीन बटे तीन प्लस में हो गया के। ठीक है दोस्तों, जेड का मान है कितना, तो टेन एक्स, तो जहाँ जेड है वहाँ टेन एक्स बैठा दीजिए, तो क्या हाल होगा, tan x whole cube by में थ्री और प्लस में के, ये आपको I one आ गया। ठीक है, अब दोस्तों आई टू लिखना है, इसका दूसरा पार्ट्स देख लीजिए, ये तो बन गया, अब इसको तोड़ना है और दोनों को तोड़ करके मान बैठा देना है। तो अब देखिए आई टू में जो है आपका रिजल्ट क्या है, कभी भी आप वीडियो देखें तो कॉपी कलम लेकर के ही देखें। Integration tan square x d x आपको आई टू मान लेते हैं। तो अब टेन स्क्वायर एक्स को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, sec square x minus one into d x लिख सकते हैं। और सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है दोस्तों, तो सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन होता है टेन एक्स, और वन का एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन क्या होगा एक्स, अब प्लस में हो गया के, ये आपको हो गया आई टू। समझ में आया बात? इसको के वन मान लेते हैं, इसको के टू मान लेते हैं, कुछ डिफरेंस मान लेते हैं। अब दोस्तों आई बराबर आपके पास रिजल्ट था I one और minus I two, I one minus I two आपके पास रिजल्ट था, और I one आप निकाले हैं कितना, तो tan x whole cube by में थ्री आप लिखे होंगे, tan x whole cube by में थ्री और प्लस के वन, और घाटा आई टू आप निकाले हैं ये, इसमें माइनस से गुना कीजिए तो minus tan x plus x अब माइनस के टू कर दें, ठीक है। ये भी कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, दोनों कांस्टेंट घट करके एक डिफरेंट कांस्टेंट पैदा लेगा। तो हम इस प्रकार से लिख सकते हैं tan x whole cube by three minus tan x plus x plus k, ठीक है। तो ये आंसर हो गया दोस्तों। तो ये आपको क्वेश्चन नंबर सोलह था। क्वेश्चन नंबर सत्रह आते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है integration sine cube x plus cos cube x by sine square x into cos square x d x. अच्छा सवाल है। अब इसको तोड़ना है दोस्तों, तो पहले सर्वप्रथम अलग अलग बटे कर दें, यानी साइन क्यूब एक्स बटे पूरा कर देंगे, फिर कॉस क्यूब एक्स बटे पूरा करेंगे, जो कट खट कट के आएगा रिजल्ट उसको लिख देंगे। तो क्या करेंगे, integration sine cube x by sine square x into cos square x, फिर plus cos cube x by sine square x into cos square x और डी एक्स, ठीक है। अब देखिए जो काटने वाला उसको काट देंगे, ऊपर में साइन क्यूब है, नीचे में साइन स्क्वायर है, तो कट के क्या बनेगा, साइन एक्स ऊपर एक ठो बचेगा और नीचे में बचेगा कॉस स्क्वायर एक्स। अब प्लस इसमें काटेंगे तो एक कॉस ऊपर बचेगा और नीचे बचेगा साइन स्क्वायर एक्स और डी एक्स। ठीक है, अब देखिए दोस्तों साइन बटे कॉस, दो को कॉस है नीचे में, तो साइन बाय कॉस होता है टेन, क्या होता है टेन, लेकिन फिर भी तो एक कॉस बचेगा, दो दो ठो कॉस है ना, कॉस स्क्वायर मतलब क्या, दो गो कॉस, तो साइन बाय कॉस तो टेन हो गया, एक कॉस जो नीचे में बचा बचा उसको अगर ऊपर ले जाएंगे तो वो हो जाएगा सेक, साइन बाय कॉस हुआ टेन और एक कॉस जो नीचे में बचा वो हो गया सेक, अब प्लस उसी प्रकार से कॉस बाय साइन हो गया कॉट, और एक साइन जो नीचे में बचा उसको जब ऊपर ले जाएंगे तो हो जाएगा कोसेक, और ये हो गया डी एक्स। ठीक है, अब देखिए sec x into tan x का इंटीग्रेशन जो होता है दोस्तों वो होता है sec x, sec x into tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है सेक एक्स होता है। Cosec x into cot x का इंटीग्रेशन क्या होता है तो माइनस कॉसेक एक्स होता है और प्लस में के आंसर। ठीक है, अठारह नंबर आइए, क्वेश्चन नंबर अठारह, ध्यान से देखिए, कॉपी कलम पर जरूर लिखते जाइएगा तो समझ में आएगा, नहीं तो बस हवा हवाई हो जाएगा। अठारह number, cos two x plus two sine square x by cos square x d x. Cos two x को हम लिख सकते हैं one minus two sine square x, formula होता है कॉस टू थीटा का होता है ना one minus two sine square theta, तो कॉस टू एक्स का हो जाएगा one minus two sine square x, अब प्लस में टू साइन स्क्वायर एक्स, अब बटा में कॉस स्क्वायर एक्स और डी एक्स। ठीक है, ये माइनस में और ये प्लस में कट गया। Integration one by cos square x और d x, one by cos square x क्या होता है दोस्तों, तो वन बाय कॉस होता है sec, sec square x d x. Sec square x का इंटीग्रेशन कैसे निकालेंगे, तो सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन होता है टेन एक्स और प्लस में के। ये हो गया क्वेश्चन नंबर अठारह भी सॉल्व। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आते हैं, बहुत सुंदर क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है integration one by sine x into cos cube x d x. बहुत सुंदर क्वेश्चन है, दिमाग लगाने वाला बात है दोस्तों। क्वेश्चन जब भी वीडियो देखे कॉपी कलम लेकर लिखते जरूर जाएं और पूरा वीडियो देखें तो आपको पूर्णतः समझ में आ जाएगा। और अभी जो हम बता रहे हैं NCERT Class twelfth mathematics exercise आपको 7.3 NCERT बुक से पढ़ाते जा रहे हैं। आज आपको NCERT का ये 7.3 चैप्टर जो है वो ख़त्म होने वाला है। 7.4 चैप्टर आपको कल शुरू करेंगे। इसी प्रकार से आपको वीडियो सब दिन मिलते रहेगा। इंटीग्रेशन का आप देख लीजिए, उसके बाद जाकर के डिफ्रेंसिएशन का देखना है। तो यहाँ पर हम वन जो है वन को इस प्रकार से लिख सकते हैं, sine square x plus cos square x. अब बाय यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं sine x into cos cube x और डी एक्स। वन को हम sine square x plus cos square x लिख दिए, अब बटे में जैसा वैसा लिख दिए। अब जो है अलग अलग जिस प्रकार से बटे किए थे इससे पहले वही काम करना है। साइन स्क्वायर एक्स बटे sine x into cos cube x plus cos square x बटे sine x into cos cube x. अब बाहर में बैठा दीजिए डी एक्स को, ठीक है। अब जो है दोस्तों फिर देखिए यहाँ जो कटने वाला है काटिए, साइन स्क्वायर एक साइन ऊपर नीचे कटेगा, ऊपर में एक साइन बच जाएगा, नीचे में कॉस क्यूब साइन एक्स बटे कॉस क्यूब प्लस यहाँ देखिए कॉस स्क्वायर एक्स है, यहाँ है कॉस क्यूब, तो यहाँ पर दो ठो कॉस ऊपर नीचे कट जाएगा, फिर भी एक ठो कॉस नीचे में बच जाएगा। तो हम लिख सकते हैं one by sine x into cos x, क्योंकि दो ठो कॉस तो कट गया, एक ही कॉस बचेगा, और इनटू में हो गया डी एक्स। अब ये पार्ट्स को हम I one मान लेंगे और ये पार्ट्स को आई टू मान के तोड़ देंगे। ये हो गया आपको आई के बराबर, आई फॉर इंटीग्रेशन। <coughs> अब देखिए ये I one मान लीजिए, लेट I one बराबर इंटीग्रेशन साइन एक्स बटे कॉस क्यूब एक्स और ये रहा डी एक्स। तो दोस्तों पहले तो इसको सॉल्व करते हैं। साइन बाय कॉस, तीन ठो कॉस है नीचे में, साइन बाय कॉस होगा टेन, फिर भी बच जाएगा दो गो कॉस, साइन बाय कॉस ना टेन हुआ, कॉस स्क्वायर तो नीचे में बच जाएगा क्योंकि है कॉस क्यूब, तो साइन बाय कॉस हुआ टेन। थोड़ा डायरेक्ट कर देते हैं आप लोग को, थोड़ा दिमाग में रखिएगा, साइन बाय कॉस हुआ टेन, फिर भी नीचे में कॉस स्क्वायर बच गया, जो कि ऊपर जाएगा तो हो जाएगा sec square x d x. इतना थोड़ा दिमाग रखना पड़ेगा, क्लास ट्वेल्थ के हैं आप लोग। अब दोस्तों जेड बराबर टेन एक्स मान लीजिए, सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ा चुके हैं, उसका वीडियो जो है आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में। जेड बराबर tan x, d z by d x, tan x का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है तो सेक स्क्वायर एक्स होता है। अब डी जेड का बात करेंगे तो क्या होगा, तो सेक स्क्वायर एक्स और डी एक्स।
देखिए दोस्तों sec square x d x को हटाकर हम डी जेड लिखेंगे और टेन एक्स को हटाकर हम जेड लिखेंगे, तो जेड और डी जेड नहीं हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन करते हैं, तो जेड का पावर नहीं कुछ है तो वन है, और इंटीग्रेशन का क्या रूल है, तो पावर में एक जोड़ना है, तो एक है, एक में एक जोड़ देंगे दो, बटे में दो और प्लस में के, और जेड का मान है कितना, तो टेन एक्स, तो क्या लिखेंगे, tan square x by two plus के, ये आपको I one हो गया। क्या हो गया, I one, ठीक है। अच्छा, अब आई टू लेते हैं, कॉपी पर लिखते जाइएगा नहीं तो दिक्कत हो जाएगा समझने में, ठीक है। वीडियो जब भी देखें तो कॉपी पर लिखते जरूर जाएं। I one, I two, I two जो है वो है integration one by sine x into में कॉस एक्स और डी एक्स। दोस्तों समझने का बात है, यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग को परेशानी फीलिंग होगा कि अब क्या करेंगे, अरे कुछ हो न, यही वन को क्या लिखेंगे, तो sine square x plus cos square x नहीं लिखेंगे, अब बटे में साइन एक्स इंटू में कॉस एक्स, ये रहा डी एक्स। फिर जो है दोस्तों अलग अलग फिर बटे करना है, तो कैसे लिखेंगे, तो इंटीग्रेशन साइन स्क्वायर एक्स बटे में sine x into cos x plus cos square x बटे sine x into cos x और डी एक्स, ठीक है। अब देखिए इसको तोड़ना है, साइन स्क्वायर एक्स में एक साइन ऊपर नीचे कट जाएगा, बच गया ऊपर में साइन, और साइन बाय कॉस हुआ टेन, प्लस कॉस ऊपर नीचे कट गया, कॉस बाय साइन हुआ कॉट डी एक्स, ठीक है। टेन का इंटीग्रेशन होता है लॉग सेक एक्स, टेन का क्या होता है इंटीग्रेशन, लॉग सेक एक्स, और कॉट का इंटीग्रेशन होता है लॉग साइन एक्स, याद रखिएगा कॉट का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग साइन एक्स, और प्लस में कोई कांस्टेंट जोड़ दीजिए, ठीक है। सी या के, के वन, यहाँ के वन अगर मान लेते हैं के वन, तो यहाँ के टू मान लीजिए, आए कुछ और मान सकते, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों जोड़ में जो होता है, जोड़ में, जोड़ में लॉग गुना होता है, यानी log sec x into sine x, अब प्लस में कोई कांस्टेंट जो है उसको लिख दीजिए। अब सेक को साइन से गुना करने पर बन जाएगा टेन, क्यों? क्योंकि सेक को हम बटे में कॉस लिख सकते हैं, और साइन बाय कॉस क्या आता है टेन, नहीं समझे बात। सेक थीटा था वन बाय कॉस थीटा, तो वन बाय कॉस इसको लिखेंगे ना, और ऊपर में रहेगा साइन, तो साइन बाय कॉस नहीं हो जाएगा टेन, यानी सेक को से, साइन से गुना करने पर क्या बन गया, टेन बन गया, यानी लॉग टेन एक्स प्लस में कांस्टेंट, यानी ये आई टू निकल गया। ठीक है दोस्तों, अब जो कहानी यह है कि I one निकल गया, आई टू निकल गया। I one आपको निकला है tan square x by two plus k one, I two निकला है कितना, तो log tan x plus k two. तो अब जो है दोस्तों आपके पास रिजल्ट जो है आई बराबर I one plus I two, तो जिसको हम आराम से लिख सकते हैं। देखिए देखिए अब जो है इसलिए आई बराबर क्या रिजल्ट आएगा, तो आई बराबर I one plus में आई टू। I one आपके पास देख लीजिए कितना है, देखिए I one ये है और I one तोड़ने पर आपको ये आया है कितना, तो tan square x by two ये I one है, और आई टू कितना आया देख लीजिए, आई टू आपको ये है, तो बीच में प्लस था तो प्लस दे दीजिए, प्लस लॉग टेन एक्स नहीं हो गया, अब प्लस में कोई कांस्टेंट के जोड़ दीजिए, तो ये आपको इंटीग्रेशन हो गया। तो उन्नीस नंबर क्वेश्चन लंबा क्वेश्चन था, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर बीस आते हैं, अच्छा क्वेश्चन है बीस नंबर। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, integration cos two x by cos x plus sine x whole square, cos x plus sine x whole square और ये रहा डी एक्स। ठीक है दोस्तों, तो अब देखिए cos टू एक्स को हम लिखेंगे कैसे ये समझिए। cos टू एक्स को हम ऐसे लिख सकते हैं cos square x minus sine square x, नहीं लिख सकते हैं क्योंकि cos टू थीटा का फॉर्मूला नहीं होता है cos square theta minus sine square theta, आ इंटू में डी एक्स, अब बाय में cos x plus sine x उसका हुआ होल स्क्वायर। ठीक है, एक बार आप जरूर लिखिए, वीडियो को देख करके वीडियो को लिखिए कॉपी पर, क्वेश्चन आंसर को जो बताते जाते हैं, फिर आप वीडियो एक बार देख लीजिए, आपको पूर्णतः क्लियर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा टोटल। ठीक है, क्योंकि सब क्वेश्चन वास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इजी क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि आप लोग को हम इजी इजी क्वेश्चन बताते जाते हैं जिससे हमको कोई ऐसा नहीं है। तो हमारा मकसद है कि सॉल्यूशन एक तरफ से कर देंगे कि आप लोग को फ़ायदा होगा। क्वेश्चन हार्ड इजी सब बता देते हैं, ऐसा नहीं सिर्फ इजी इजी हमको देना है, ठगने के लिए हम लोग नहीं पढ़ाते हैं। आप लोग को एक तरफ से वीडियो इसलिए देते हैं कि आप लोग को भी फायदा हो। ठीक है, तो A square minus B square formula क्या होगा, ए प्लस बी यानी cos x plus sine x I into a minus b यानी cos x minus sine x, अब बटे नीचे में क्या, तो cos x plus sine x whole square और डी एक्स। देखिए ऊपर नीचे एक cos sine cos x plus sine x cut जाएगा एक ठो, तो बचेगा ऊपर में कौन, तो बचेगा cos x minus sine x अब बटे cos x plus sine x और ये रहा डी एक्स। अब दोस्तों इसमें जेड मानना पड़ेगा नीचे वाले को, जेड मान लीजिए cos x plus sine x को, ठीक है। अब डिफ्रेंशिएट करिए, डी जेड बटा डी एक्स, कॉस का डिफ्रेंशिएशन होता है माइनस साइन और साइन का डिफ्रेंशिएशन होता है कॉस, ठीक है। इसको अगर हम सीधा करके लिखें यानी डी जेड बटा डी एक्स लिखें, इसको सीधा कर दें तो cos x minus sine x नहीं हो गया, या डी जेड बराबर क्या होगा, डी जेड बराबर हो जाएगा cos x minus sine x into में डी एक्स। अब सवाल देखिए cos x minus sine x into d x है, जिसको हटाकर हम डी जेड लिख सकते हैं, तो इंटीग्रेशन डी जेड और नीचे वाले को हम जेड माने हैं, देखिए तो डी जेड बटा जेड, और डी जेड बटा जेड का इंटीग्रेशन होता है लॉग जेड प्लस के, लॉग जेड का मान है cos x plus sine, mode में लिख दीजिए cos x plus sine x और प्लस में के, ये हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर बीस था, क्लियर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आते ही बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है integration sine inverse cos x और डी एक्स। दोस्तों <coughs> इसको इस प्रकार से लिखिए, साइन इनवर्स कॉस को हम ऐसे लिख सकते हैं sine ninety minus theta, sine ninety minus theta होता है कॉस थीटा और d x. Sine inverse sine खल्लास हो जाएगा क्योंकि साइन इनवर्स साइन एक्स होता है एक्स, यानी इसमें बच जाएगा क्या, pi by two minus x d x. अब पाई बाय टू तो है कांस्टेंट, तो पाई बाय टू को किसके रिस्पेक्ट में हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं, तो एक्स के रिस्पेक्ट में, तो पाई बाय टू को एक्स के रिस्पेक्ट में अगर इंटीग्रेशन करेंगे तो होगा पाई बाय टू एक्स। जैसे वन का इंटीग्रेशन एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होता है एक्स, टू का टू एक्स, थ्री का थ्री एक्स, तो पाई बाय टू का पाई बाय टू एक्स। और घाटा एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्स पावर वन है, इंटीग्रेशन क्या करते हैं पावर में एक जोड़ते हैं, तो एक में एक जोड़ेंगे दो बटे दो और प्लस में के। ये था आपको इक्कीस नंबर।
ठीक है, लिख लीजिए। बाईस नंबर आते हैं। देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन बहुत ही सुंदर और थोड़ा सा हार्ड भी है दोस्तों, इसीलिए ध्यान से देखिएगा। और हार्ड इसलिए बोलते हैं कि थोड़ा सा लंबा जाएगा और क्वेश्चन बहुत ही सुंदर है। और ये सब क्वेश्चन पाँच नंबर में पूछता है, दिमाग में रखिएगा, लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन है। तो इस टाइप का जब सवाल रहता है तो थोड़ा सा मथा लगाना पड़ेगा। साइन बी माइनस ए से हम ऊपर और नीचे गुना कर देते हैं, बी माइनस ए से अंश और हर में हम गुना कर दिए, ठीक है। ये तो कांस्टेंट है ना, बी और ए कांस्टेंट है, बाहर कर दिए इसीलिए बाहर हो गया। थीटा तो कांस्टेंट है तो इसलिए इसका मतलब साइन थीटा भी कांस्टेंट है, बाहर हो गया, अंदर में बचा दिया, क्योंकि एक्स जिसमें लगा वही ना वेरिएबल होगा। डी एक्स कि जिसके तुलना में हम तोड़ते हैं वही तो वेरिएबल होता है, बाकी सब कांस्टेंट। वन बाय साइन अब बी माइनस ए को बाहर किए हैं, देखिए क्यों किए हैं अभी तक आप लोग को समझ में नहीं आएगा। देखिए अभी जो अगर हम काटेंगे इसको, इसको, इसको काटे तो सवाल ही ना है, लेकिन ऐसा करने के पीछे रीजन है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा और लिखते जाइएगा तभी समझ में आएगा, लिखते जरूर जाइए। साइन बी माइनस ए को हम अब ऐसे लिख सकते हैं, साइन एक्स घटा ए घटा एक्स घटा बी। देखिए माथा से उड़ने न गया, उड़ तो गया होगा कि सर जी कैसे लिखे। आज रुकिए दो मिनट रुकिए दोस्त, मैथमेटिक्स तो रगड़ देंगे हो दोस्त। माइनस जब अंदर जाएगा इसमें तो एक्स और एक्स कट जाएगा, अब minus minus plus B, B plus में होगा तो बी घटा ए हो गया ना, नहीं समझे बात। ये माइनस जब अंदर जाएगा तो एक्स और एक्स कट जाएगा, माइनस ये माइनस अगर इसमें गुना होगा तो माइनस माइनस प्लस, तो बी घटा ए हो गया, तो वही ना हो गया। ऐसा लिखने के पीछे कारण हो गया। अब देखिए इस सूत्र पर बैठ जाएगा, कौन सा सूत्र पर, तो देखिए साइन बी माइनस ए तो बाहर है ये ना है, ये हो गया साइन, ई हो गया ए और ये हो गया B. Sine A minus B का फॉर्मूला और साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं क्या, sine A minus B formula था साइन ए इंटू में कॉस बी, नहीं हुआ, अब माइनस कॉस ए इंटू में साइन बी, तो साइन एक्स माइनस बी नहीं हो गया। अच्छा, अब बटे में के है तो बटे में ये महान है cos x minus A into cos x minus B into में डी एक्स, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा तभी समझ में आएगा। साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है sine A into cos B, तो बी ए हुआ, ए ये हुआ, बी ए हुआ, तो sine A into cos B minus है बीच में तो माइनस और cos A into sine B, अब बटे में जो है वो लिख दिए। अब दोस्तों फिर थोड़ा सा इसको जो है कहानी घुमाते हैं। साइन बी माइनस ए तो है ये है, आ इंटीग्रेशन इतना ई पूरे के बटे ई पूरे कीजिए, तो लिख करके क्या करना, अब तो आप लोग तेज हैं, तो इतना बटे इतना जब कीजिएगा तो ये और ये कट जाएगा, बचेगा कौन, साइन इतना बटे कॉस इतना, तो साइन बाय कॉस क्या होता है, साइन बाय कॉस टेन होता है, नहीं होता है। थीटा एक्स माइनस ए, तो एक्स माइनस ए दे दिए, और फिर घटा दीजिए, ये दोनों के बटे ये दोनों के थे ना, फिर इस दोनों के बटे ये दोनों, क्योंकि पूरे के ना बटे ये है, एक बार इसके बटे किए तो ये आया, और एक बार इसके बटे इसको कीजिएगा तो cos x minus cos x minus A cut जाएगा, साइन एक्स माइनस बी अब बटे cos x minus b, sine by cos क्या होता है, tan, tan x minus b, और ये रहा आपका डी एक्स। तो दोस्तों इसका जो है <clears throat> सॉल्यूशन कर लेते हैं, one by sine B minus A, और ये टेन का इंटीग्रेशन जो होता है दोस्तों, टेन का इंटीग्रेशन क्या होता है, टेन का, तो आप लोग को याद होगा टेन का इंटीग्रेशन होता है log sec theta, log sec theta, अब माइनस ये भी टेन है, सिर्फ थीटा चेंज है, तो इसका भी क्या होगा, लॉग सेक थीटा, सेक थीटा की जगह जो है वो लिख दीजिए और प्लस में के दे दीजिए, ठीक है। अब दोस्तों एक बात दिमाग में रखना है, घटा में लॉग क्या होता है, घटा में लॉग, घटा में लॉग जो होता है ना वो भागा होता है। देखिए ये भी लॉग है, ये भी लॉग है, तो दोनों घटा में लिखा गया है, बीच में घटा है ना, तो घटा में लॉग क्या हो जाता है, भागा हो जाएगा, यानी लिख देंगे लॉग आ सेक एक्स माइनस ए अब बटे sec x minus b whole mod plus के। चाहे तो ऐसे भी आंसर लिख सकते हैं, और नहीं तो इसको ऊपर नीचे करके इस सेक अगर ऊपर जाएगा तो कॉस हो जाएगा, ये सेक नीचे आएगा तो कॉस हो जाएगा, तो ऐसे रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर आपका क्या था, बाईस नंबर था, बन गया। क्वेश्चन नंबर तेईस आते, बहुत ही छोटका ऑब्जेक्टिव है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, ये देख लीजिए तेईस, तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, इतना हल्का है कि कहिएगा सर जी इसको तो हम बना देंगे चटनी। Sine square x minus cos square x बटे sine square x into cos square x d x. दोस्तों सर्वप्रथम इसका अलग अलग बटे कर दीजिए, साइन स्क्वायर एक्स बटे ये दोनों कीजिएगा तो साइन स्क्वायर साइन स्क्वायर कट जाएगा, बचेगा क्या वन और बटे में कॉस स्क्वायर एक्स नहीं बचेगा, और घटा फिर इतना बटे दोनों कीजिएगा तो कॉस स्क्वायर कॉस स्क्वायर कट जाएगा, बचेगा क्या वन, वन बटे साइन स्क्वायर।
अब वन बाय कॉस स्क्वायर जो होता है दोस्तों वो होता है sec square. One by cos square क्या आता है, sec square. One by sine square होता है कॉसेक स्क्वायर, ठीक है। अब सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन होता है टेन एक्स, क्या होता है, टेन एक्स। और कॉसेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉट एक्स, अब प्लस में के, माइनस गुना माइनस प्लस, देखिए टेन एक्स और प्लस में कॉट एक्स और प्लस में के, ये था ऑब्जेक्टिव, ठीक है। लास्ट इस चैप्टर का एक्सरसाइज 7.3 क्लास 12 का लास्ट क्वेश्चन है 24 नंबर, वो भी देखिए लीजिए। क्वेश्चन देखिए, इंटीग्रेशन ई के power x into one plus x बटे कॉस स्क्वायर इंटू ई के पावर एक्स, थीटा के स्थान पर ई के पावर एक्स इंटू एक्स, ठीक है दोस्तों। तो सर्वप्रथम आप लोग जेड इसको मान लीजिए, जेड बराबर ई के पावर एक्स इंटू एक्स, ये यू भी फॉर्मूला बैठा, ये यू हो गया, ये भी हो गया। अब इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे d z by d x. दोस्तों कैसे होता है डिफ्रेंशिएशन, पहले वाले का अगर डैश करेंगे तो दूसरे वाले को छोड़ दीजिए, ठीक है, और अगर पहले वाले को छोड़ देते हैं तो दूसरे वाले का डैश कर दीजिए, समझे। अब देखिए ई के पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है ई के पावर एक्स इंटू में एक्स और प्लस ई के पावर एक्स, एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है वन, इस दोनों में ई के power x common, x plus one, ये तो डी जेड बटा डी एक्स ने हुआ हो, ई के power x into x plus one. अब करना क्या है, इसको इधर गुना कर दीजिए, डी जेड बराबर क्या होगा, ई के पावर एक्स इंटू में one plus x into d x, यही ना सवाल है। देखिए इसके बदला में हटा के हम डी जेड लिख सकते हैं, तो इंटीग्रेशन डी जेड बटा में कॉस स्क्वायर, यही ना जेड माने थे, देख लीजिए। अच्छा बटे वाला कॉस को ऊपर ले जाएंगे तो क्या होगा, सेक स्क्वायर जेड। और दोस्तों सेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, सेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन होता है टेन, टेन जेड प्लस के, या टेन और जेड का मान हम क्या माने थे, तो देखिए एक्स ई के पावर एक्स और प्लस में के नहीं हो गया, यही आंसर हो गया दोस्तों। तो ये चैप्टर आप लोग का ओवर हो गया। एक्सरसाइज 7.3 क्लास 12 NCERT का बुक था, ये ओवर हो गया। एक्सरसाइज 7.4 नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। आप लोग को अगर अच्छा लगा होगा वीडियो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबा दीजिएगा। धन्यवाद।